हेलो एवरिवन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाल है आप सबी को परधान मंत्री मात्र बंदना योजना का रेजिस्टेशन किस तरह से अपने मुबाइल से ओनलाइन करना है तो आज इस टॉपिक पे चार्चा करने वाल हैं आपको यदि अपने मुबाइल से परधान म आप वीडियो में एड तक बने रहेगा और यदि चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा और बेल एगन घंटे को प्रेश कर लेज़ेगा आपके फोन में एक रोम ब्राउजर या गूगल होगा तो आप इस से गूगल से भी कर सकते हैं आप ओपन कि कीज़ेगा और उसके बाद आपको यहां पर किलिक करना है आप यहां पर किलिक करेंगे आप इसे लॉग इन करेंगे लॉग इन करने के बाद आपको इस तरह का पेज़ खुल के आएगा तो यहां पर सबसे पहले आपको आपके विभाग के द्वारा जो इमेल आईडी थाद यहां पिल qualcंक को नारा है व्होंच सब85 सबी के दिए और तो आपको सब्सक्राइब करें मारत शिम्लाइब हिस पड्ले के सब्सक्रार में. पहला option है आपका beneficiary registration जब आपको परधान मंत्री हे तू रेश्टेशन करना है तो आप यहाँ पे इसे किलिक करेंगे और उसके बाद जब आपको registration कर लिया है और उसमें कोई correction करना है आपने उसे update करना है तो आप यहाँ पे second option पे जा सकते हैं उसमें correction करने के लिए तो यहाँ पे आप registration करने के लिए यहाँ पे पहले option पे किलिक कीज़ेगा और उसके बाद आपको इस तरह का page खुल के आए तो यहाँ पे आपको यदि English में यह format समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहाँ उपर select language पे जा सकते हैं आप इसे किलिक करेंगे और यहाँ पे आपको दो option दिये गए हैं English और Hindi आपको यहाँ पे विभिन परकार की बाताया नहीं दिये गई है या तो आप इंग्लिश में इस format को देख सकते हैं या फिर Hindi में आप इस format को समिट कर सकते हैं तो यहाँ पे आप हिंदी select कर लिजएगा और यहाँ पे आप कि home page पे आगे हैं तो आपको फिर से अपना registration करने के लिए यहाँ पर फ्री लाइन से दिखाए दे रही हैं आप इसे किलिक किजेगा और उसके बाद आना है आपको data entry पे आप data entry पे किलिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर पहला option है beneficial registration तो आप इस पे किलिक किजेगा आपको यहाँ पर नेट कोई issue भी हो सकता है तो आपको यहाँ पर वेट करना है जब तक आपकी यह blue line यहाँ पूरी complete नहीं होती है तब तक आपका यह form खुल नहीं पाएगा और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा form हिंदी में आ गया है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको उपर लाभार्ती का पंजगरन करने के लिए यहाँ पे उपर आपको option दिया गया है क्या केंद सरकार या राज़ा सरकार करम चारी है यदि लाभार्ती के husband सरकारी जोप में है तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक करना है यदि नहीं है तो आपके लिए option पहले से ही दिया गया है नहीं पे तो यहाँ पे आपको नहीं पे क्लिक करना है उसके बाद है आपका दूसरा उपसर आवेदन के लिए ये कौन सा लाभारती है पहला या दूसरा तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं अभी सेकिंड चाइल के लिए तो आपको यहां पे second पे click करना है यानि दूसरी पालीका पे click करना है और उसके बाद नीचे दिया गया है आपको जिवी बच्चों की संक्या तो यहां पे आपको number of living children तो यहां पे आप जैसे ही इस पे click करेंगे तो आपको यहां पे number दी तो यहां पर आपके बाच्चों की संक्या दो ही होनी चाहिए क्योंकि यदि आप सेकेंड चाल के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो आपका पहला लड़की होगी या फिर लड़का होगा तो इसलिए आपके दो ही बच्चे आप पर होनी चाहिए तो यहां पर नमबर टू डालें जब आप यहां पर लाभरती का अधार डालेंगे तो आपका इस तरह से गूल-गूल यहां पर गूमेगा क्योंकि आपका अधार ओनलाइन हो रहा है और उसके बाद जन्मितिती डालेंगे उसके बाद यहां पर आपकी जन्मितिती डालने के बाद उम्र स्वेंग यहां पर फिलप हो जागी एढ़ फिर आपको भरना है यहाँ पे इस category आप जिस भी category से向 ждlist करते हैं तो आपでも आप category डाले इसेगा ऐसके बाद आपको mobile number डालना है फिर आता है आप पात्रता पर्मारे पत्र आप की काफ़ी आपस लेगा है तो हम ले इस्रेम कार्ट स्लेक्ट कर लिया है तो इस्रम कार्ट के आपको नीचे यहाँ पे आईडी पहचान पत्र डालनी होगी यानि आईडी नमबर जो इस्रम कार्ट में आईडी नमबर दिया होता है आप उसे यहाँ पे डाले जीगा उसके बाद फाइल अपलोड करें यहां पे आपको फाइल अपलोड करनी है इस्रम कार्ट जो उपर आपने दस्ताविज लगाए उसको यहां पे आपको अपलोड कर लेना है जो मा की RCH ID होती है, आप उसे यहाँ पे ढालेंगी और उसके बाद आपको यहाँ पे ढालना है M. C. P. पंजीकरन तिति में टेकरन कार्ट में उनकी पंजीकरन तिति होगी आप यहां पे डाल लेजेगा और उसके बाद उनकी LMP डालनी है जो भी टेकरन कार्ट में लिखा हुआ है आप उसे ही यहां पे डालेंगे एंड उसके बाद है आपको ANC की तारीक प्रशो पूरो जाच जो प्रशो पूरो जाच उसमें लिखी होंगी टेक अगर कार्ट में तो आप वहां से इसमें चड़ा लीज़ेगा और उसके बाद है आपको क्या बच्चा पैदा हुवा है तो आपको हां पे किलीग करना है और उसके बाद है बच्चे की वास्तिबिक जन्वती जो भी बच्चे के जन्वत परमारण पत्र में उसकी वास्तिबिक date of birth लिखी है आप उससे यहां पे select कीज़ेगा और उसके बाद है इस गरवस्ता में पैदा हुए बच्चों की संक्या तो यहाँ पर बच्चों की संक्या डाल लेनी है आप इसे open करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको one डाल लेना है यदि दो बच्चे पैदा हुए हैं जुड़वा तो आप two number डालेजें उसके बाद आपको डालना है बच्चे के जन्म सहस्तान का परकार तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे का उप्सन दिये गए है आगरमाड़ी शेंटर गवर्मेंट हॉस्पिटल घर पे या कहीं अन्य जग है प्राइबिट हॉस्पिटल जहां पे भी आपका बच्चा पैदा हुआ है तो आप उसे क्लिक किजेगा उसके बाद नीचे है आपका सिसू जन्म सहस्तान का नाम कहां बच्चा पैदा हुआ है तो आप यहां से जहां भी बच्चा पैदा हुआ है सरकारी हॉस्पिटल का नाम या घर पे कहीं पे तो आप उसका नाम यहाँ पर जर्म प्रमाण पत्र में लिखा होगा तो आप यहां पर लिख लिएगा एंड उसके बाद आता है हमारा पहला बाल लिंग तो यहां पर आपको पहला बाल लिंग महिला डालनी है यानि फीमेल डालना है क्योंकि आप सेकिंड चाल्ड के लिए फॉर्म बर रहे हैं यहां फिमेल पे क्लिक करते हैं तो आपका ये second child के लिए form नहीं भरा जाएगा आपको ये form cancel हो जाएगा क्योंकि आप second child के लिए form भर रहे हैं तो आपको यहां पे second number female पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको बरतमान पता डालना है यहां से आप छेतर को ग्रामिड सहरी select कर सकते हैं पता में यहां पर जो भी आपका बरतमान पता है जहां भी रह रहे हैं तो आप उसे यहां से भर सकते हैं और उसके बाद आपका यहां पे state का name और जो जिला है आपका district और block जो तदें बाद बिलेज मेई बीजे है वाई नेम है नवší अब डाल हुआए अर वाणे ही केठी कोट घुम केमेई केंदर ने में और कौट navigating कोट शेक करेंगे तो यह से आप सारी देटेल को फिल उप करेंगा बीज में आपके तरह इसे समीड कर लेजेगे तो इस तरह से आप अपनी परधान मंत्री मात्रतो बंदना योजना सेकिंड चाइड यानि दूसरी बालिका के लिए जो फॉर्म फिल अप कर रहे हैं तो आप उसे इस तरह से भली जीगा तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी कोई वीडियो पर अच्छा लगा होगा यदि वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाक किजएगा शियर किजएगा